गाईस इन दीनों बॉक्स आविज पर कई सारी बॉल्यूड और साउथ फिल्में चल लए हैं जिनने बॉल्यूड इंडस्टी के दिक्कस कलाका राजकुमार राउ इस्टार फिल्म मिस्टर और मिसेज माही बॉल्यूड इंडस्टी की फिल्म सावी एबलडी हाउस वाइफ और साउथ सिनेमा की वराब्दी मोस्ट अवैटड फिल्मों गैंग्स आप गोदावरी जैसी फिल्में शामिल हैं गाईस आपको बता दें इन सबी फिल्मों को आज सिनेमा करूं में रिलीज हुए तीन दिन पूरे हो चुके हैं आज की इस वीडियो में हम इन तीनों फिल देते हैं राजकुमार राव इस्टार फिल्म मिश्टर आइंड माही के बारे में तो आपको बता दें यह एक स्पोर्ट ड्रामा रोमान से भरपूर फिल्म है साथी साथ आपको बता दें इस फिल्म को वर्डवाइट बॉक्स आपिस पर सोलह सो से जाता की स्क्रीन पर रि आपको बता दें इस फिल्म को आइंडीबी पर सेवन पॉइंट डू आउटर टेंट की रेटिंग मिली है वहीं अगर बात की जाए इस फिल्म के बॉक्स अपिस कलिशन की आपको बता दी इस फिल्म ने अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स आपिस से छे करोड़ पशतर ल 50 लाक रुपे के रेंज में क्लिशन किया है इस तरह तो ते फिल्म मिस्टर एंड में का डूडल तीन दिनों में इंडिया में बॉक्स आप इस घ्रिशन तकरीबन 16 क्रोड 85 रुपे का हो गया है वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें इस फिल्म का बजट 40 क्रोड़ चोधे दिन के इंडियन बॉक्स ओफिस कलिशन के बारे में चरजा किया है तो आपको पता दिये फिल्म अपने चोधे दिन यानि अपने पहले जो मॉर को इंडियन बॉक्स ओफिस से 2.5 से 3 करोड रुपे के रेंज में कलिशन करने वाली है इस तरहते फिल्म Mr. and Mrs. Mahi का टूटल चार दिनों में इंडिया में बॉक्स ओपिस कलेशन तकरीबन 19 करोड रुपे के पार पहुच जाएगा वहीं किसाब बात कर लेते हैं बॉलियूर इंड़स्टी की फिल्म सावी एबिलिटी हाउस वाइफ के बारे में तो काईस आपको बता दें यह एक एक्शन ट्रामा थ्रीलन से भरपूर फिल्म है साथी साथ आपको बता दें इस फिल्म को वर्डवाइट बॉक्स ओपिस पर 1200 से जादा की स्क्रीन पर रिलीस किया गया था वही इस फिल्मे के इस्टार काश्ट के बारे में चर्चा की जाए तो आपको बता दी इस फिल्म में अनिल कपूर, दिव्या, कोसला और हर्षवधन राने जैसे का लाका नतर आए हैं वही आपकी जानकारी के लिए बता दें इस फिल्म का निर्डेशन अभिना देव ने क करोड 80 लाक रुपे का कलिशन किया था साथी साथ इस फिल्म के तीसरे दिन के Indian Box Office कलिशन के बारे में चर्चा की जाये तो आपको बता दी इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन यानि अपने पहले रभीबार को Indian Box Office से 1 करोड 90 लाक रुपे का कलिशन किया है इस तरहते फिल्म सावी का टूटल 3 दिनों में इंडिया में Box Office कलिशन तकरीबन 5 करोड 30 लाक रुपे का हो गया है वहीं आपकी जानकरे के लिए बता दे इस फिल्म का बजट 20 करोड रुपे के रेज में बताये गया है वहीं इस फिल्म के वर्ड वाइट Box Office कलिशन के बारे में चर्चा की जाये तो आपको बता दी इस फिल्म ने अब तक दुनिया भर्चे तकरीबन 6 करोड 35 लाक रुपे के रेज में कलिशन कर लिया है इस तराथी फिल्म सावी का टूटल 4 दिनों में इंडिया में Box Office कलिशन तकरीबन 6 करोड 50 लाक रुपे के आसपास का पहुच जाएगा वहीं के सब बात कर लेते हैं साउस सिनेमा की फिल्म गैंसाब गोदावरी के बारे में तो कैसे आपको बता दें ये एक आईशन एडवेंचर से भरपूर फिल्म है साथी साथ आपको बता दें इस फिल्म को Worldwide Box Office पर 1500 से जादा की स्क्रीन पर रिलीस किया गया था वहीं इस फिल्म के इस्टार काष्ट के बारे में चर्चा की जाये तो आपको बता दें इस फिल्म में विश्वक शेन, नेहा शिटी, अंजली, नसर, हाइपर आदी और नोरा फतेही जैसे कलाका नदर आएं है वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें इस फिल्म का निर्देशन किरिशना चैतन्या ने किया है साथी साथ आपको बता दें इस फिल्म को IMDB पर 6.2 आउट अप्रेंट की रेटिंग मिली है वहीं अगर बात की जाए इस फिल्म के बॉक्स अफिस कलिशन की आपको बता दें इस फिल्म ने अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स अफिस से 5.20 लाक रुपे का कलिशन किया था दूसरे दिन इस फिल्म ने दो करों नपे लाग रुपे का कलिशन इस फिल्म ने किया था साथी सथ इस फिल्म के इस दिन की इंडियन बॉक्स अपिस कलिशन की बारे में चर्चा की जाए तो आपको बता दी इस फिल्म ने अपने तीसरे दिन यानि अपने पहले रविवार क इंडियन बॉक्स अपिसे दू करोड़ 75 लाग रुपे के रेज में कलिशन किया है इस तरह ते फिल्म गैंग साब गोदावरी का टोटल तीन दिनों में इंडिया में पॉक्स अपिस कलिशन तक्रीबन तस करोड़ 85 लाग रुपे का हो गया है वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें इस फिल्म का बजट 20 करोड़ रुपे के रेज में बताया गया है वहीं इस फिल्म के वरड़ वाइड बॉक्स अपिस कलिशन के बारे में चर्ज़ा की जाए तो आपको बता दें इस फिल्म ने अब तक दुनिया परशे तक्रीबन 14 करोड़ 10 लाग रुपे के र सब्सक्राइब को दावरी का टूटल चार दिनों में इंडिया में बॉक्स अपिस करेशन तक्रीबन 12 करोड़ 50 लाग रुपे के आसपास का पहुच जाएगा वसकाई इन सबी फिल्मों में से आपको कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद आई हमें कमेंड बॉक्स में क वीडियो के अपडेट के लिए हमारे चैनल मुवी फॉर अपडेट को सब्सक्राइब करना बिल्किल मत बोलिएगा